सारन जिले के अमनावर प्रखन मुख्याले इस्तीद इक किसान भावन में बीज बीचनन में धाजली बरतनेव से नराज किसानों ने विभाग प्रखन किसी प्राधिकारी के किलाब जम कर विरोध जताया शोमबार को विरोध प्रखन कर रहे किसानों में उमकान पंडे रंजीत कुमर दिवे दिरा केस पंडे पवन सुगला नगेंदर सिंग सभाराय सहित दरजनों किसानों ने अधिकारियों प्रारोप लगाते वे कहा कि बीज बीतरन व्यापक रुप से धादली बरती जा रही है मनमाने धंग से अपने सुपचिनकों को कोटा से अधिक बीज बितरन किया जा रहे हैं वहीं एक पैक है 40 किलोग्राम का 724 रुपिय की जगा 850 रुपिय लिए जा रहे हैं जो विभाग की मनमानी दरसाता है एक तरफ सरकार किसानों को हीट की बात कर रही है वहीं दूसरी रही बागी लपरवाई तरफ प्रतादिकारियों को मनमानी से असाफ जाहिद होता है कि अधिकारी किसान विरुदी हैं नराज किसानों ने एक लिखित सिकायट वीडियो की परभार मेरा है अमनौर सीयो सुषील कुमर कर देकर मामले की जाच कर करवाई की मांग की किसानों ने कहा कि अगर इस मामले करवाई नहीं किया गया तो किसान अंदोलन करने पर मजबूर होंगे इधर सीयो सुषील कुमा ने बताया कि किसानों द्वार अलिखित सिकायट मिला है इसकी जाच कर आगे करवाई की जाएगी अमनौर से पंकज मिश्रा की रिपोर्ट कितना रेट है इसकी जा रहा है एक पोकिट के लिए आचा कितना रेट है कितना रेट है इसकी जा रहा है जो आदमी अभी आया उसको बगजिन करके मिश्रा देट है और किसी तरह कि अहां बेवस्ता किसान को सुबह से साम तक परेशान किया जा रहा है इसके जिम्मारी नहीं है क्या दिक्कत करें नहीं हो रहा है जो लोकल है उनके चीने पर्ची के उनके तुरंत रहा देते हैं और हम लोग अफेक्ट दिया जा रहा है पैसा भी जादे लिया जा रहा है इसके बाद में पहा जा रहा है बाद में परेश करें